नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। आज का विषय है Godown. आपका अपना Godown है और उस Godown से आपका माल नहीं निकलता, आपका माल सेल नहीं होता। ऐसा क्या कारण बनता है, इस विषय पर चर्चा करेंगे। जो आपका अपना Godown है वो साउथ फेसिंग है और उसका अपना मेन गेट या शटर साउथ सेंटर से साउथ ईस्ट की ओर लगा हुआ है। और इस Godown के अंदर जो आपने माल लगाया है, आपके यहाँ बोरी के रूप में माल आता है या पेटियों के रूप में माल आता है या खुला माल या मिक्स माल आकर रखा जाता है, और वो माल आपका नॉर्थ के भाग में, नॉर्थ वेस्ट कोने में, नॉर्थ में, नॉर्थ ईस्ट के भाग में भरते हुए आप साउथ की ओर आते हैं। तो मेरा अपना ये मानना है कि जो माल आपके यहाँ Godown में रखा जाता है वो माल आपको प्रॉफिट कभी भी नहीं देता। या तो आपकी परचेजिंग महंगी होती है या जब आप माल सेल करते हैं तो उसके रेट डाउन होते हैं, आपका माल आ, कम रेट में बिकता है। यदि आपके यहाँ इस तरह की समस्याएं आ रही है, आपके Godown से माल नहीं हिलता, तो मैं आपको एक बात कहूँगा, जो माल आपने नॉर्थ के भाग में रखा है उस सारे माल को यहाँ से उठाकर साउथ के भाग से, साउथ वेस्ट कोने से साउथ की ओर और फिर साउथ से नॉर्थ की ओर भरते हुए माल को साउथ से भरते हुए माल नॉर्थ की ओर भरते हुए लेकर आना है। ध्यान रखना है, जो आपकी नॉर्थ की वॉल है, नॉर्थ की वॉल से उत्तर दिशा की दीवार से लगभग पाँच से छः फुट का एरिया आपने बिल्कुल खाली रखना है, जो कि नॉर्थ वेस्ट कोने से नॉर्थ ईस्ट कोने तक कंप्लीट खाली होना चाहिए। और जितना माल आप साउथ की दीवार के साथ चिपका के रखेंगे, फर्श से लेके छत तक जितना भर के रखेंगे, उतना ही आपको लाभ मिलेगा। आपका माल यहाँ से जल्दी करके सेल हो जाएगा और आपके यहाँ जो प्रॉफिट प्रॉपर आना चाहिए वो प्रॉफिट आना शुरू हो जाएगा। इसी के साथ जो आपकी ईस्ट की दीवार है, साउथ ईस्ट कोने से लेके ईस्ट सेंटर तक शटर से या गेट से अंदर अंदर के भाग में भी आप माल रखते हैं तो भी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेंगे।
आपके यहाँ माल की सेल होगी। ध्यान रखना है जो आपका गेट है, जो आपका शटर है, इसके ठीक सामने सामान नहीं होना चाहिए। जब आप ये काम करेंगे तो आपके यहाँ जो माल रुका हुआ है या आपका Godown माल से भरा हुआ है, माल नहीं निकल रहा और कई साल से आपका माल पेंडिंग पड़ा हुआ है, तो आप सिर्फ नॉर्थ के भाग को खाली करें और साउथ के भाग में माल को ऊपर नीचे करके अच्छे तरीके से दीवार से चिपका के बिल्कुल भर दें। ऐसा करने से आपका माल निकलना शुरू हो जाएगा और आप प्रॉफिट में आ जाएंगे। जो बातें मैंने आपको बताई है, ये काम आप कर लेते हैं तो लगभग एक हफ्ते के अंदर आपको बेहतर रिजल्ट मिल जाएंगे। आपने करना क्या है, जो आपका नॉर्थ का भाग है इसको बिल्कुल कंप्लीट खाली रखना है, यहाँ पर कोई भी सामान ना हो और इस हिस्से को बिल्कुल साफ रखना है। यदि पॉसिबल हो तो नॉर्थ सेंटर से लेके नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर तक इस हिस्से में आपने फर्श के ऊपर पानी का छिड़काव करना है। आपको लगता है कि आपके यहाँ माल के ख़राब होने की कोई दिक्कत नहीं है, आपका माल ख़राब नहीं होगा, ये एरिया आपको अच्छे तरीके से फर्श का एरिया आपको मिल जाता है और यहाँ पर आप पानी का छिड़काव कर देते हैं तो आपके काम बेहतर हो जाएंगे। आपका Godown कभी भी फुल नहीं होगा, माल आएगा और जाता रहेगा और हमेशा ये Godown आपको प्रॉफिट देगा। इसी के साथ मैं आपको एक बात और कहूँगा, जो आपका शटर लगा हुआ है या गेट लगा हुआ है, इसके ऊपर ब्लैक कलर है या ब्लू कलर है तो भी आपके यहाँ पैसे से संबंधित दिक्कत आएंगी। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपने शटर पर या गेट पर अंदर और बाहर दोनों तरफ रेड कलर का पेंट कराना है। ये काम करते ही आपके Godown से माल निकलना शुरू हो जाएगा। यदि आपको कोई दिक्कत लगे, कोई बात समझ ना आए तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपको मेरा प्रोग्राम अच्छा लगा तो इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।